नमस्ते, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं Navbharat Times. दोस्तों 27 दिसंबर, ये तारीख कई वजहों से याद की जाती है। चचा गालिब का जन्मदिन होता है, सलमान भाई का जन्मदिन होता है। 27 दिसंबर 1911 को हमारा राष्ट्रगान जनगण मन पहली बार सार्वजनिक तौर पर गाया गया था कलकत्ता के कांग्रेस अधिवेशन में। 1934 में पर्शिया के शाह ने मुल्क का नाम बदलकर ईरान कर दिया था। उन्नीस सौ उनचास में इंडोनेशिया को मुकम्मल तौर पर नीदरलैंड से आज़ादी मिली थी। उन्नीस में सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान में घुसकर तख्ता पलट कर दिया था। तमाम सरकारी इमारतें कब्जा ली थीं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के फैन हैं तो आपके लिए बता दें कि गोल्डबर्ग का जन्मदिन भी इसी तारीख को पड़ता है। वैसे कुछ बुरी यादें भी हैं इस तारीख से जुड़ी। 2007 में बेनज़ीर भुट्टो कत्ल कर दी गई थी। 2013 में दिग्गज कलाकार फारूक शेख ने हम सभी से विदा ले ली थी। बहुत इंफॉर्मेशन हो गई ना। चलिए मुद्दे पर आते हैं। अब 27 सितंबर एक और चीज के लिए याद किया जाएगा। इसी तारीख को भारतीय वायुसेना ने तीन दशकों तक सर्विस में रहे लड़ाकू विमान mig 27 को रिटायर कर दिया है। mig 27 जिसने 1999 में पाकिस्तान के खिलाफ Kargil युद्ध में बेहद अहम भूमिका निभाई थी। आइए जानते हैं mig 27 के बारे में। mig 27 को रूस की aerospace company Russian aircraft corporation ने डेवलप किया था। इसका रूसी भाषा में जैसे उच्चारण किया जाता है उससे कंपनी का शॉर्ट फॉर्म बनता है मिग। हवा से जमीन पर हमले में उस्ताद इस लड़ाकू विमान ने 20 अगस्त 1970 को पहली उड़ान भरी थी। 1985 में भारत के रक्षा मंत्रालय के अंडर आने वाली कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को mig 27 प्रोड्यूस करने का लाइसेंस मिला। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स ने 165 mig 27 विमान असेंबल किए थे, जिन्हें कंपनी ने बहादुर नाम दिया था और Indian Air Force ने इन्हें अपने बेड़े में शामिल किया था। mig 27 की सबसे बड़ी खासियत थी इसके Swing Wings, यानी इस लड़ाकू विमान के विंग्स को उड़ान के दौरान आगे पीछे सेट किया जा सकता था। इससे इसकी रफ्तार कम या ज्यादा की जा सकती थी। इससे जमीन पर टारगेट को निशाना बनाने के लिए पर्याप्त समय मिल जाता था। ये 1800 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकता था। इसमें उड़ान से जुड़े खास इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम और अलग-अलग हथियार दागने के लिए वेपन कंप्यूटर लगे हुए थे। जमीन के टारगेट्स पर सटीक हमलों के लिए खास सेंसर और नेविगेशन इक्विपमेंट्स लगे हुए थे। mig 27 एक साथ 4000 किलो हथियार ले जाने में सक्षम था। पावरफुल आर ट्वेंटी नाइन इंजन की मदद से ये कम ऊंचाई पर तेजी से उड़ान भर सकता था। रशियन एयरक्राफ्ट कॉरपोरेशन ने mig 27 डेवलप करने में mig 23 का ही एयरफ्रेम इस्तेमाल किया था, लेकिन इसकी नोज में बदलाव किया था। बदलाव से फायदा यह हुआ कि पायलट को कॉकपिट से सामने का ज्यादा एरिया नजर आता था।
साल 2002 में mig 27 के छियासी विमानों को अपग्रेड करने का काम शुरू हुआ। इसमें विमान में modern sensor, digital map generator और डिजिटल वीडियो रिकॉर्डिंग सिस्टम लगाया गया। सटीक निशाने के लिए laser designator pod, laser ranger और मार्क टारगेट सीकर लगाए गए। अपग्रेडेशन का यह काम साल 2009 में पूरा हुआ था। Kargil युद्ध के अलावा Indian Air Force ने कई अंतर्राष्ट्रीय अभ्यासों में भी mig 27 का इस्तेमाल किया था। mig 27 के रिटायरमेंट पर भारत के रक्षा मंत्रालय ने कहा, युद्ध काल हो या शांति का दौर, इन एयरक्राफ्ट्स ने भारत के लिए अहम भूमिका अदा की है। Kargil की ऐतिहासिक जंग में इनका सबसे अहम योगदान है। Kargil में mig 27 ने पाकिस्तान के ठिकानों पर चुन चुन कर रॉकेट और बम बरसाए थे। ऑपरेशन पराक्रम में भी mig 27 का योगदान अहम था। mig 27 retire करने के कारण इसका पुराना होना, इंजन में खामी होना और दूसरे पुर्जे ना मिलना रहे। इंजन में तकनीकी खामी के चलते कई विमान दुर्घटनाग्रस्त हुए। एक समय तो ऐसा आया जब mig 27 को हादसों की वजह से ही जाना जाने लगा। इंजन की खामी ठीक करने की कोशिश की गई, लेकिन सफलता नहीं मिली। पश्चिमी देशों में तैयार फाइटर जेट्स के मुकाबले mig 27 अनसेफ माने जाने लगे। अपने 10 परसेंट mig 27 हादसों में गंवाने वाली Indian Air Force 2016 में ही इन्हें रिटायर करना चाहती थी, लेकिन नए लड़ाकू विमान ना मिलने की वजह से इन्हें सर्विस में रहने दिया गया। साल 2017 में पश्चिम बंगाल के हाशीमारा एयरबेस से दो mig 27 के बेड़े को रिटायर किया गया था। सात अपग्रेडेड mig 27 विमानों का एक बेड़ा जोधपुर एयरबेस पर था, जिसे 27 दिसंबर 2019 को आखिरी उड़ान के साथ रिटायर कर दिया गया। जोधपुर एयरबेस के mig 27 के इस बेड़े को स्कॉर्पियन 29 के नाम से जाना जाता था। तो mig 27 पर हमारी ये पेशकश आपको कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Facebook पर ये वीडियो देख रहे हो तो पेज लाइक कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हम लोग जब भी आगे कोई ऐसा पैकेज, ऐसी जानकारी लेकर आएँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। शुक्रिया।